नमस्कार, swarajexpress में आप सभी का स्वागत है। BIG DEBATE में मैं हूं आपके साथ कविता पांडे और आज का हमारा मुद्दा है E V M पर सवाल। जी हां, देश लोकसभा चुनाव के मुहाने पर खड़ा है। हर पार्टी इस चुनाव में लोगों का भरोसा जीतने के लिए जी जान से लगी है। हर तरीका अपनाया जा रहा है ताकि जनता को अपने पाले में किया जा सके। BJP के विजय रथ को रोकने के लिए congress नेता राहुल गांधी देश भर में भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, लेकिन इसी बीच पार्टी के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने फिर से एक बार E V M का मुद्दा छेड़ दिया है और सियासत को गर्म कर दिया है। क्या है दिग्विजय सिंह के आरोप, देखिए रिपोर्ट में और आगे इसी पर खास मेहमानों के साथ चर्चा करेंगे।
मध्य प्रदेश में E V M के सवालों का जिन एक बार फिर से निकल आया है। E V M को लेकर सवालों का दौर शुरू हो चुका है और शुरू हो चुकी है इसको लेकर सियासत। जी हां, अपने बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहने वाले पूर्व सी एम दिग्विजय सिंह एक बार फिर से चर्चा में हैं। दरअसल दिग्विजय सिंह ने एक बार फिर से E V M के खिलाफ हल्ला बोल दिया है। सिंह ने बाकायदा इस संबंध में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर E V M की खामियां गिनाई हैं। इस मौके पर दिग्विजय सिंह ने कहा कि E V M को लेकर खुद लालकृष्ण आडवाणी अविश्वास जता चुके हैं। उन्होंने कहा कि E V M का इस्तेमाल दो हज़ार तीन में शुरू हुआ, लेकिन अविश्वास सामने आ जाने के बाद इसके साथ वी वी पैट को जोड़ा गया। सिंह ने कहा कि भारत के अलावा ऑस्ट्रेलिया और ब्राजील में E V M का इस्तेमाल होता है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में ओपन सॉफ्टवेयर होता है।
दो हज़ार तीन से लेकर दो हज़ार बारह तक वही E V M machine काम करती रही। इसकी शिकायतें लालकृष्ण आडवाणी जी ने बहुत की कि हमें विश्वास नहीं है E V M पर। मूल बात यह है विश्वास। शुरू से लेकर आज तक, दो हज़ार तीन से लेकर आज तक चुनाव आयोग सॉफ्टवेयर वो पब्लिक डोमेन में क्यों नहीं डालते?
इस मौके पर दिग्विजय सिंह ने आरोप लगाया कि इलेक्शन कमीशन निष्पक्ष नहीं है। उन्होंने कहा कि आयोग भारी दबाव में काम कर रहा है। हम लोग चुनाव में कुछ बोल देते हैं तो नोटिस मिल जाता है, लेकिन BJP के नेताओं को खुली छूट मिली हुई है। पी एम मोदी ने कर्नाटक चुनाव में खुले आम बजरंग बली की जय बोलकर कमल को वोट देने की अपील की थी, तब चुनाव आयोग उन्हें कुछ नहीं कह रहा था।
कि माननीय चुनाव आयोग चुनाव में हम लोग कोई एक शब्द इधर उधर कह दें तो नोटिस मिलेगा, लेकिन नरेंद्र मोदी जी कर्नाटक में खुलेआम भाषण में कहें कि बोलो बजरंगबली की जय और दबाओ कमल का बटन, उनको नोटिस नहीं देगी चुनाव आयोग। क्यों नहीं देगी? क्योंकि वो निष्पक्ष नहीं है। मेरा आरोप है, दबाव में है, डरे हुए हैं।
भोपाल के हुजूर से विधायक रामेश्वर शर्मा ने दिग्विजय सिंह पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि दिग्विजय सिंह निर्वाचन आयोग की पद्धति को बदनाम कर रहे हैं। निर्वाचन आयोग को खुद संज्ञान लेकर उनके खिलाफ एफ I R दर्ज करानी चाहिए। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि क्या congress कर्नाटक की सरकार को भंग करेगी या फिर क्या मध्य प्रदेश में जीते सभी congress विधायक अपने पद से इस्तीफा देंगे।
माननीय निर्वाचन आयोग को खुद होकर सो मोटो एक एफ I R दर्ज करनी चाहिए कि ये भारत की जनता में भ्रम भी पैदा कर रहे हैं और निर्वाचन की पद्धति को बदनाम कर रहे हैं। आपकी कर्नाटक में सरकार बनी है तो तब वहां नहीं था, ई वी एम नहीं थी, कर्नाटक में काहे से वोट डला? तो वहां की सर, पूरी सरकार से क्या इस्तीफा दिलवाएंगे या congress के अन्य जो नेता जीते उन, उनसे इस्तीफा दिलवाएंगे?
बहरहाल ये पहला मामला नहीं है जब ई वी एम सवालों के घेरे में है। इससे पहले भी कई दफा ई वी एम पर सवाल और बवाल होता रहा है। ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि दिग्विजय सिंह का ये बयान और आरोप को लेकर शुरू हुई सियासत कितने आगे तक जाती है। Special desk, Swaraj express.
Report देखिए आपने, ई वी एम पर सवाल उठाया है दिग्विजय सिंह ने और इसी मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे। ज्यादा चर्चा के लिए हमारे साथ खास मेहमान भी मौजूद हैं। BJP प्रवक्ता योगेश गुप्ता जी हैं, congress प्रवक्ता योगेंद्र सिंह हैं, योगेंद्र सिंह जादौन और वरिष्ठ पत्रकार भूपेंद्र सुलेरे जी हैं। आप तीनों का चर्चा में बहुत स्वागत है। सबसे पहले BJP प्रवक्ता के पास चलेंगे, योगेश गुप्ता जी के पास। योगेश गुप्ता जी, ई वी एम का मुद्दा एक बार फिर से गर्मा गया है। लोकसभा चुनाव के ठीक पहले दिग्विजय सिंह ने सवाल उठाए हैं गड़बड़ी के, डेमो भी उन्होंने दिखाया कि हम वोट किसी और को देते हैं और जाता किसी और में है, माफी चाहिए, जाता किसी और को है।
जी देखिए, दरअसल ई वी एम तो एक बहाना है, ई वी एम के द्वारा कांग्रेसियों को बचाना है।
हम्म हम्म
दिग्विजय सिंह जी जैसे वरिष्ठ राजनेता ये भली भांति जानते हैं, पहचानते हैं, और मैं ये मानता हूं कि वो ये समझते भी हैं कि ई वी एम का कोई दोष नहीं है, मगर ई वी एम के ऊपर आज से नहीं, पिछले लगभग दो तीन चुनावों से लगातार वो ठीकरा फोड़ते आ रहे हैं।
हम्म जी।
जबकि हमारे पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त ओ पी एस रावत जी दो हज़ार अठारह उन्नीस के लोकसभा चुनावों के समय उन्होंने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, बाकायदा सभी पार्टी के नुमाइंदों को बुलाया था और कहा था कि ईवीएम को हैंग करके दिखाइए।
हम्म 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 हम्म
दरअसल उसमें टेक्निकली अगर मैं बताऊं तो रावत जी के माध्यम से जो बात निकल कर आई थी वो ये थी कि ईवीएम को हैंग नहीं किया जा सकता।
हम्म
उसका एक सबसे बड़ा कारण है कि ये इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है
हम्म हम्म हम्म
और ये एक ठीक उसी प्रकार की मशीन है जिस प्रकार एक कैलकुलेटर होता है।
हम्म
तो कैलकुलेशन के लिए जिस प्रकार हम कैलकुलेटर का प्रयोग करते हैं, ठीक उसी प्रकार ईवीएम मतगणना का काम करती है।
हम्म
और congress की डिमांड पर पिछले दो चुनावों से वी पी पी टी मशीन अटैचमेंट किया गया।
हम्म अच्छा योगेश जी, योगेश जी आज जो योगेश जी आज जो डेमो दिखाया गया उसको लेकर BJP क्या कहेगी?
एक minute, let me complete, let me complete. देखिए, हाँ मैं उसी पे आ रहा हूँ ना, थोड़ा सा मुझे समय दीजिए।
हम्म जी।
जो वी पी टी मशीन अटैच की गई congress की डिमांड पर पिछले दो तीन चुनावों, उसमें प्रत्यक्ष रूप से ये दिखता है जब हम बटन दबाते हैं किसी भी चुनाव चिन्ह का तो वो पर्ची उस बैलेट बॉक्स में गिरती है, तीस चालीस सेकंड तक होल्ड रहती है, जब मतदाता सेटिस्फाई हो जाता है then वो बॉक्स के अंदर जाती है और उस उस, पर, उस पर्ची काउंट भी किया जाता है,
हम्म जी, हम्म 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 लेकिन योगेश जी congress यही तो कह रही है कि सारा खेल वहीं पर हो जा रहा है।
उस काउंट उस पर्ची को काउंट भी किया जाता है, मिलाया भी जाता है। आज की
योगेश जी, योगेश जी congress यहीं पर सवाल उठा रही है कि जो सारा खेल है वहीं पर हो जा रहा है।
मैं उसी बात पर आ रहा हूँ।
हम्म
तो जो जो पर्ची गिरती है उसकी काउंटिंग होती है और आज तक जितनी भी का वी पी टी मशीन की काउंटिंग मिलान हुआ है उसमें congress कहीं कोई आपत्ति नजर नहीं आई।
हम्म जी, हम्म
दिग्विजय सिंह जी से सभी पत्रकारों को ये जरूर पूछना चाहिए था कि आप संतोष की वजह क्या है।
हम्म
जो डेमो दिखाया वो ईवीएम नहीं थी।
हम्म
ईवीएम बिना चुनाव आयोग की परमिशन के दिग्विजय सिंह जी बाहर नहीं थे। वो एक इन्होंने अपने हिसाब से जुगाड़ से कोई एक ऐसा आ, मशीन लेकर आए जिसका डेमो उन्होंने दिखाया है, वो एग्जैक्टली ईवीएम नहीं थी।
हम्म हम्म
दिग्विजय सिंह जी ये जो आज का डेमो था वो यहाँ खारिज किया जाता है।
हम्म ठीक है।
तो अगर दिग्विजय सिंह जी और congress पार्टी भारत की जनता के जनमानस को अगर समझ पाए, जिस प्रकार अभी हमने विगत बाईस जनवरी को देखा, पूरे देश प्रदेश नगर गांव ग्राम पंचायतों में जो अभूतपूर्व उत्साह था श्री राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर और जिसके आमंत्रण को congress ने ठुकराया, तो क्या भारत की जनता इन्हें माफ कर देगी?
हम्म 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 ठीक है।
तो जिस दिन congress पार्टी जन भावनाओं के अनुरूप कार्य करेगी
हम्म ठीक है, ठीक है योगेश जी, योगेंद्र जी के पास चलेंगे, आऊंगी आपके पास, आऊंगी आपके पास। योगेंद्र जी, योगेश जी कह रहे हैं कि ईवीएम तो congress के लिए एक बहाना है।
और चुन भी रही है। देखिए,
जी
हम्म
जी देखिए, ई वी एम का प्रश्न नाइनटीन नाइनटीन से जैसे हमने ई वी एम इस देश के अंदर चालू करी है, हमने देखा है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता आदरणीय लाल कृष्ण आडवाणी जी हों, चाहे अटल जी हों, चाहे सुब्रमण्यम स्वामी जी हों, भारतीय जनता पार्टी ने ही सबसे पहले ई वी एम को लेकर निशाना बनाया है।
जी हम्म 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 हम्म
और ई वी एम को हैक लेने का आरोप का जो प्रारंभ मध्य हिंदुस्तान में हुआ है वो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं हुआ है। और जहां तक ई वी एम में प्रश्न चिन्ह का सवाल है, ई वी एम एक मशीन है और वो पूरी तरह से एक सिस्टम के अधीन है।
हम्म
और यदि सिस्टम पे कोई प्रश्न चिन्ह उठाता है और मुख्यतः मुख्य विपक्ष यदि आप पे प्रश्न चिन्ह उठा रहा है तो निश्चित रूप से कोई भी प्रतिस्पर्धा हो, प्रतिस्पर्धा तो निष्पक्ष होना ही चाहिए।
हम्म जी हम्म
और चूंकि हमारे भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता जी कह रहे हैं कि पूरे देश में लहर है, पूरे प्रदेश में लहर है, जब सभी जगह लहर है तो फिर ई वी एम की मशीन को यदि बंद करने के लिए विपक्ष कोई मांग करता है तो बंद कर दीजिए।
हम्म हम्म हम्म
आपके देश में तो वैसे ही मोदी जी की लहर है, पूरे देश के अंदर आपकी लहर है, तो फिर आप क्यों डरते हैं चुनाव से?
हम्म
और जब कोई भी चुनाव के सिस्टम को लेकर सुप्रीम कोर्ट भी जब डायरेक्शन दे रहा है, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के अंदर सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को शामिल किया जाएगा, तो आप उस डायरेक्शन के बाद भी नया विधेयक लाकर संसद में और आप इस प्रकार से उसको बाहर करने का क्यों प्रयास कर रहे हैं?
हम्म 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 हम्म
भाई, निष्पक्ष चुनाव होना चाहिए। दिग्विजय सिंह जी यदि निष्पक्ष चुनाव पर प्रश्न चिन्ह उठा रहे हैं तो निश्चित रूप से निर्वाचन आयोग को उनकी बात को सुनना चाहिए। यह ही निष्पक्ष तंत्र की माध्यम है।
लेकिन योगेंद्र जी, योगेंद्र जी, योगेंद्र जी, योगेंद्र जी, योगेश जी, योगेंद्र जी जी BJP यही कह रही है जी, योगेंद्र जी, BJP यही कह रही है कि यदि हिमाचल की बात करें, तेलंगाना की बात कर कर ले, कर्नाटका की बात कर ले, वहां पर भी ई वी एम से आप लोग जीते हैं, वहां पर भी ई वी एम ही
केवल किसी विपक्ष की आवाज को दबा देना और विपक्ष के प्रश्न को बंद कर देना, यह किसी भी प्रकार का समाधान नहीं हो सकता है। प्रश्न चिन्ह है तो निश्चित रूप से आप इसका समाधान ढूंढिए। जी।
किसके हाथ में?
है।
नहीं, कोई दिक्कत नहीं ना। हम हम ये थोड़ी करें कि मध्य प्रदेश का चुनाव जो है आप बैलेट पेपर से करवा लीजिए और ई वी एम का चुनाव जो है कर्नाटक में करा लीजिए।
हम्म
हम ऐसा नहीं करें। हमारा तो सीधा कहना है, पूरे
नहीं नहीं, जिस तरह से congress सवाल उठा रही है ई वी एम पर, उसको लेकर।
हम तो पूरे देश में उठा रहे हैं, हम तो पूरे देश में कह रहे हैं कि आप ई वी एम को ई वी एम को बैन कीजिए।
हम्म हम्म हम्म
हम हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप किसी पर्टिकुलर राज्य की बात कीजिए।
हम्म
अगर पूरे विश्व के अंदर अमेरिका, जापान जैसे देश जैसे,
नहीं योगेंद्र जी, मेरा सवाल ये है, योगेंद्र जी मेरा सवाल ये है कि जहां पर BJP जीत जाती है वहां पर ई वी एम पर गड़बड़ी का congress आरोप लगाती है, और आप लोग भी तो जीते हैं ना, तो वहां पर गड़बड़ी का आरोप क्यों नहीं? ये ऐसा BJP का कहना है।
देखिए BJP का जो भी कहना हो और BJP की जो भी मांग हो, हमारा तो बहुत स्पष्ट कहना है कि ई वी एम को लेकर एक संदेह पैदा हो चुका है जनता के बीच में भी, जनमानस के बीच में भी।
हम्म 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 हम्म
और इस चुनाव में भी हमने देखा है मध्य प्रदेश के अंदर जिस तरह भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेता शिवराज सिंह जी कह रहे थे कि हम बहुमत के करीब होंगे, हम एक दो सीट चार सीट से जीतेंगे, चाहे एक सौ तीस सीट से जीतेंगे, उनको भी उम्मीद नहीं होती और एक सौ पैंसठ सीट आ जाती है।
हम्म हम्म
हमने देखा है कि प्रत्याशियों में जब कड़ी प्रतिस्पर्धा थी वहां पर भी हमने देखा है कि सत्तर हजार तक की हार जीत का मार्जिन रहा है। हमने देखा है कि जनता के बीच में उत्साह नहीं था, जहां प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी का का जुलूस निकल रहा था और वे सत्तर हजार वोट से जीते थे, लेकिन उनके समर्थन में पचास लोग खड़े नहीं थे। हमने यह भी देखा है, हमने कैलाश विजयवर्गीय जी की सभाओं को भी देखा है जहाँ पचास पचास सौ लोग लोग इकट्ठे नहीं हुए, लेकिन वहां पर भारतीय जनता पार्टी लगभग लगभग।
कुल मिलाकर congress जो है ईवीएम की जीत बता रही है, जो BJP जीती है। ठीक है, वरिष्ठ पत्रकार भी हमारे साथ हैं भूपेंद्र सुलेर जी। भूपेंद्र जी, कैसे देखते हैं दिग्विजय सिंह ने ईवीएम पर सवाल उठाया है लोकसभा चुनाव के ठीक पहले?
देखिए, लोकतंत्र में प्रक्रियाएं और तकनीक के साथ चुनाव लड़े जाते हैं।
जी।
टी एन शेषन जी ने चुनाव आयोग में बड़े बदलाव लाए थे और एक ब्यूरोक्रेट थे और उन्होंने एक राजनीतिक क्षेत्र को अल्पमत करते हुए, मतलब कि दरकिनार करते हुए और देश के सुदृढ़ चुनाव व्यवस्था को सुदृढ़ किया था। उसी टाइम ईवीएम का उद्भव भी हुआ था और चुनाव में नए नए सुधार हुए थे। फिर उसके बाद उसमें लगातार सुधार होते गए और तीन आयोग का फिर वो बहुमत के हिसाब से तीन आयोग का चयन, उसमें जो भी डिस्प्यूट होंगे तो वो अपने बहुमत के हिसाब से लेंगे। अब जो ईवीएम की बात है तो ईवीएम एक मशीन है। मशीन की पॉसिबिलिटी गारंटी किस तरह से है कि उसमें कमी है या कितनी कमी है, बीपीटी जो अभी बता रहे थे प्रवक्ता, ये बात बिल्कुल सही है कि जो बीपीटी जो वो बोर्ड डलता है उसकी जो गिरने से और उसके जो उनका कहना है कि कन्वर्ट होने से, तो ईवीएम मशीन तो लाके उन्होंने दिखाई नहीं है पहले नंबर। दूसरी बात, ये चुनाव के टाइम ही राजनेता लोग क्यों करते हैं, उससे पहले इसका क्यों नहीं जब होता है कि ये आप, मेरा ये मानना है ये भी एक राजनीति का अंग बन गया है, क्योंकि जो पांच परसेंट जो वोट होता है जो पोलराइजेशन के रूप में यहां वहां शिफ्ट होता है और जो दुविधा में होता है कि हम किस मताधिकार को उपयोग करें, तो वो ऐसे टेक्निकल पॉइंट के ला जाना जिससे कारण कि हम अपने वोटर को अपनी पार्टी में शिफ्ट कर लें और सत्ता में एक भागीदारी। अगर ये कोई चीज कमी है, हो सकता है मशीन में कहीं कमी भी हो, लेकिन इस तरह के प्रमाण लाने पड़ेंगे और उसको आपको चुनाव प्रक्रिया में बाकायदा लीगल रूप से उसको टेक्निक रूप से प्रमाणीकरण रूप से उसको प्रमाणित करना पड़ेगा, उसके बाद उसमें सुधार आएंगे ये। लेकिन लोकतंत्र की एक प्रक्रिया है और उस लोकतंत्र की प्रक्रिया में हम विरोध,
लेकिन सुलेरे जी, दिग्विजय सिंह गड़बड़ी नहीं कह रहे, सीधे सीधे सीधा सीधा आरोप लगा रहे हैं, सीधा आरोप,
जी जी देखिए, वो बहुत बड़े बहुत बड़े वरिष्ठ राजनेता हैं और मैं तो ये सोचता हूं कि आज की राजनीति वैसी राजनीति नहीं रहेगी जो उनके सत्तर वर्ष के अनुभव की राजनीति है।
गंभीर आरोप। जी
आज अगर वो कुछ बोलते हैं तो मुझे ऐसा, मैंने अपनी पत्रकारिता में अनुभव किया है कि उसका बेनिफिट विपक्ष को ज्यादा मिलता है, उनके जो चाहे उनके कृत्य हो या उनका वाचन हो या उनके संबोधन हो।
जी जी जी
तो आज इस चीज में यूनिफाइड लाने की जरूरत है। आप देखना इसका काउंटर कैसे BJP करेगी और BJP बहुत एग्रेसिव रूप से करेगी काउंटर, क्योंकि अभी, लेकिन मेरा ये मानना है कि जो दिग्विजय जी हैं, दिग्विजय जी ने आज बाकायदा टेक्निकल रूप से रखा है, एक्सपर्ट को बुलाया, उस सब चीज को उन्होंने मीडिया के सामने एक्सपोज किया। लेकिन अब एक्सपोज की सीमा कहां तक पहुंचती कि यह क्या वो पांच परसेंट जो वोटर है उसको अपनी तरफ शिफ्ट करने की तैयारी है, क्योंकि लोकसभा चुनाव आ रहा है और उस लोकसभा चुनाव से पहले चुनाव आयोग पे ये दबाव बनाना विपक्ष का भी और सत्तारूढ़ का, उन्होंने कहना कि वो उनकी नोडल एजेंसी है और वो उनका कहना है कि नहीं आ, मैं, मैं निष्पक्ष काम कर रहा हूं। लेकिन मुझे ये लगता है कि चुनाव आयोग एक निष्पक्ष रूप में तो भूमिका निभा रहा है। पहले तो जब हम जो लोग छोटे थे तो हम लोग खुद समझते थे कि सरकार चुनाव ही कराती है, लेकिन जो टी एन सेशन के बाद जो यूनिफॉर्म चेंज आया है जो, जो चुनाव में, ये निश्चित रूप से एक बहुत सशक्त रूप में, और भारत जैसा जो लोकतंत्र है, विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, उसमें इस तरह से अगर कोई संभावना है तो सरकार को भी और विपक्ष को मिलकर उसके साथ न्याय प्रक्रिया के साथ उसमें सुधार की संभावना है और सुधार लाने चाहिए।
ठीक है जी। योगेश गुप्ता जी, दिग्विजय सिंह कह रहे हैं कि जो इस बार इतनी सारी सीटें मिली हैं ये जनता का वोट नहीं है, मशीन का वोट है। ये बहुत ही गंभीर आरोप।
उन्नीस सौ बयासी से ई वी एम मशीन का उपयोग चालू हुआ, congress पार्टी ही ई वी एम को लेकर आई थी।
हम्म हम्म
उसके पहले क्या होता था, मत पेटियों में बैलेट पेपर बंद होते थे, बैलेट ठप्पा लगाकर अपन मतदान करते थे।
हम्म हम्म हम्म
तो उस दौरान काफी सारी हिंसा होती थी, मतदान प्रभावित करने के लिए गुंडागर्दी होती थी, गोलियां चलती थी, लोगों की हत्या होती थी।
हम्म हम्म जी
इन सब दर्दनाक हादसों को रोकने के लिए ही तो हमारी सर्वोच्च जो चुनाव आयोग की संस्था है उसने ऐसा उपाय ढूंढा जिसमें हिंसा का प्रयोग ना के बराबर हो लोकतंत्र प्रक्रिया के अंतर्गत।
हम्म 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 हम्म
तो हम इस पे काबू पाने में काफी हद तक सफल हुए और इसको लेकर आने का श्रेय भी congress को ही था।
हम्म हम्म
तो क्या दिग्विजय सिंह जी चाहते हैं कि हम पुनः उसी दशक में जाएं जहां गोलियां चलती थी?
हम्म
आज वो कह रहे हैं ई वी एम हैक हो रही है, कल कहेंगे मतपेटियां बदल दी, बैलेट बॉक्स लूट लिए,
योगेश जी ठीक है, योगेश जी जो वोट की, योगेश जी हम्म जो
जैसा कि पहले होता था। तो मूल तो चलाना है, कहने का तात्पर्य है आप जन भावनाओं को समझ नहीं रहे, जनता के जनता क्या चाह रही है देश की, उसके अनुसार की पार्टी आचरण नहीं कर रही है।
हम्म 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 अगर वोट की जो पर्ची है मतदाता के हाथ में मिल जाएगी तो क्या दिक्कत है?
देखिए, बैलेट पेपर, बैलेट बॉक्स में जो पर्ची गिर रही है उसका मिलान होता है ना, अगर उसमें अंतर विरोध पाया जाता है तो congress अपनी
अगर शक है, अगर विपक्ष को शक है, किसी को शक को दूर करना चाहिए, साच को कैसा आज?
नहीं, शक नहीं, यहाँ शक नहीं। आदरणीय पत्रकार महोदय ने एक वर्ड यूज किया, प्रमाण।
हम्म हम्म
प्रमाण चाहिए, आप प्रमाण है सुप्रीम कोर्ट जाइए, चुनाव आयोग जाइए, लेकिन आपके पास प्रमाण के नाम पर तो जीरो है, निर्बटा सन्नाटा।
हम्म हम्म
आप अपनी राजनीति चमकाने के लिए अनर्गलन वार्तालाप करते हैं, अपने पार्टी के नेता और कार्यकर्ता और युवराज को बचाने के लिए ईवीएम के ऊपर ठीकरा फोड़ते हैं।
हम्म
आज congress है कहाँ, जनता के बीच में कहाँ है?
हम्म
इतने मुद्दे, उन मुद्दों को लेकर भी congress कहाँ है?
हम्म
प्रत्यक्ष रूप से अगर आप और हम देखेंगे तो ईमानदारी से congress आज कहीं भी नहीं है। सिर्फ ट्विटर पर चिड़िया उड़ाने से या सोशल मीडिया पर वक्तव्य जारी करने से आप अपनी राजनीति तो चमका सकते हैं, मगर जनता के जो जन आशीर्वाद की आप अपेक्षा रखते हैं वो नहीं पा सकते।
हम्म
तो निश्चित रूप से उसके लिए अथक प्रयास करने होंगे congress पार्टी को।
योगेंद्र जी, अथक प्रयास करने होंगे आपको।
और
congress अपना प्रयास कर रही है, congress अपने मुद्दों की राजनीति करती है।
हम्म
हिंदुस्तान में congress पार्टी युवाओं के लिए, किसानों के लिए, गरीबों के लिए इन मुद्दों को लेकर राजनीति करती है। भारत की सरहदों पर जिस प्रकार से विदेशी ताकतें यदि हस्तक्षेप करती है तो congress पार्टी उसको विपक्ष की भूमिका का निर्वाह करती है और congress पार्टी का जो दायित्व है, congress पार्टी उसी दायित्व के हिसाब से ही काम करती है।
हम्म हम्म हम्म
केवल सांप्रदायिक ध्रुवीकरण की राजनीति के माध्यम से देश के अंदर इस प्रकार की राजनीति कभी congress ने करी नहीं और congress इस प्रकार की राजनीति करना भी नहीं चाहती है। आज हिंदुस्तान में अगर विपक्ष के सारे बड़े बड़े जितने भी राजनेता हैं यदि ईवीएम पे प्रश्न चिन्ह लगाते हैं तो चुनाव आयोग को उन्हें बुलाना चाहिए और चुनाव आयोग को संतुष्ट करना चाहिए, चुनाव आयोग को उनके जो आरोप है उनका जवाब देना चाहिए।
हम्म
ये निष्पक्ष चुनाव की प्रक्रिया है।
आप जाइए ना चुनाव आयोग, आप जाते क्यों नहीं है चुनाव आयोग जाइए, सुप्रीम कोर्ट जाइए, उच्च न्यायालय जाइए, आप वहां जाकर अपनी आपत्ति दर्ज कराइए।
सुप्रीम
आप ऐसा इसलिए नहीं
योगेश
चुनाव आयोग
करते
जी, दिग्विजय सिंह यही कह योगेश जी योगेश जी योगेश जी दिग्विजय सिंह कह रहे हैं कि सवालों के जवाब चुनाव आयोग नहीं दे रहा है।
आपके पास कोई प्रमाण नहीं। दिग्विजय सिंह जी से पूछना चाहिए, छिंदवाड़ा की नौ की नौ सीटें आप कैसे जीत गए अगर ईवीएम हैक हुई तो?
बिल्कुल नहीं गए,
हम्म
हमारे बारह कैबिनेट मंत्री कैसे हार गए अगर
वो तो आपके हाथ में है ना, सिस्टम
हम्म
ईवीएम हैक हुई तो?
सिस्टम तय करता है ना, सिस्टम तय करता है किसको जिताना है किसको हराना है, किसको जिताना है किसको नहीं हराना है।
आप तेलंगाना कैसे जीत गए, आप कर्नाटका कैसे जीत गए, आप हिमाचल कैसे जीत गए? दो
सुन
जहां पर भारतीय
हजार अठारह में आपने
लीजिए योगेश जी, सुन लीजिए
जनता
तीन सौ सीटों पर
योगेश जी सुन लीजिए, योगेश जी, योगेंद्र जी को सुन लीजिए।
पार्टी है ही नहीं वहां हराना है।
जी योगेंद्र जी बोलिए।
जहां पर जहां पर सिस्टम चाहता है उसको जिता देता है, सिस्टम तय कर लेता है और सिस्टम तो जो है रणनीति का तय कर लेते हैं किसको जिताना है किसको हराना है,
हम्म
तो दिक्कत है, आप लोग देश की सर्वोच्च संवैधानिक संस्थाओं पर ही विश्वास नहीं रहा आप लोगों का,
और ये सिस्टम सिस्टम के हाथ में है।
हम्म
पर आप आपत्ति उठाते हैं, आपको न्याय कहाँ मिलेगा?
अरे लालकृष्ण आडवाणी जी ने भी प्रश्न चिन्ह उठाया था, क्या कहना आपका? लालकृष्ण आडवाणी जी ने भी कहा था, आडवाणी जी ने कहा, सुब्रमण्यम स्वामी जी ने कहा, आपके भारतीय जनता पार्टी में अटल बिहारी जी के बाकायदा मीटिंग की गई, बाकायदा किताब का विमोचन किया गया
तो डॉक्टर
ठीक है, सुनील जी के पास चलेंगे,
और इस ईवीएम पर प्रश्न चिन्ह लगाया गया।
साल सरकार थी
भूपेंद्र जी के पास। ठीक है,
जब अगर
ना, डॉक्टर
भूपेंद्र जी के पास चलेंगे।
प्रश्न चिन्ह लग रहा है।
सरकार थी, क्यों नहीं
भूपेंद्र जी, दिग्विजय सिंह कह रहे हैं कि निष्पक्ष नहीं है चुनाव आयोग।
देखिए, सत्ता और विपक्ष की यही अपनी अपनी खूबियां हैं, क्योंकि वो विपक्ष में रहते हैं तो उनकी भी भागीदारी रहती है कि अपने हिसाब से उस चीज को, सत्ता को घेरें, और निश्चित रूप से लोकतंत्र की ये खूबसूरती भी है कि उसके, लेकिन साथ साथ आज के समय में प्रमाण के साथ प्रमाणीकरण आना चाहिए, क्योंकि लॉजिक एक ज्यादा देर तक नहीं रहता है अगर उसमें टेक्निकल कोई चीज रहेगी।
हम्म
निश्चित रूप से कि चुनाव आयोग जब अगर जहां पे विपक्ष में BJP होगी तो वो कह रही होगी निष्पक्ष नहीं है होगा और वो भी, लेकिन मैं जहां तक या फिर आज का युवा जो भी है, नया वोटर, जो कि निश्चित रूप से बहुत सी बड़ी भागीदारी साठ प्रतिशत युवा है और जो कि सत्ता परिवर्तन में मुख्य केंद्र रखते हैं, और वो उसको उसका तो टेस्ट है। मैं जहां तक मानता हूं कि ईवीएम वो रिफॉर्म चाहता है, Technology के साथ चलना चाहता है। अब बात रही कि कहीं पे कहीं अगर ऐसा कुछ है तो निश्चित रूप से संवैधानिक पीठ है चुनाव आयोग, और उसके पास बाकायदा प्रमाणीकरण से जाएं और अगर वो सुनेंगे और इनकी उनकी बाध्यता है उसमें कि वो विपक्षी की हर चीज को संतुष्ट करें, और ऐसा अगर नहीं करते हैं फिर न्याय प्रक्रिया में जाएंगे। मुझे नहीं लगता, क्योंकि बड़े सीनियर I A S अधिकारी होते हैं और निश्चित रूप से नीचे से ऊपर तक जाते हैं वो लोग, और वो अपनी जिम्मेदारी समझते हैं, और वो निश्चित रूप से विपक्ष की भी हो चाहे सत्ता की, दोनों लोगों को अभी इससे पहले इलेक्शन में आएंगे और उन दोनों को रखेंगे और उनकी बातों को टेक्निकल पॉइंट से समझाएंगे, क्योंकि उनके पास पूरी एक्सपर्ट टीम है, और उनको संतुष्ट करने की कोशिश करेंगे। और संतुष्ट होना और नहीं होना वो एक अलग विषय है, क्योंकि उससे अगर वो अपना व्यू अलग रखते हैं और टेक्निकल पार्ट अलग रखते हैं और कहते हैं कि इस तरह से, तो आगे जाके और भी लड़ा जा सकता है। लेकिन मेरा फिर से वही कहना है कि ये चुनाव के टाइम पे ही ये शुरुआत होती है, और इससे ये जो ध्रुवीकरण का जो अभी बोला गया है, क्योंकि जो वोटर क्या क्या कॉन्स्टिट्यूशन में जहां पे भी अपनी जो उनकी विधानसभा या लोकसभा है, जहां पे जो वोटर का जो पोलराइजेशन होता है वो ऐसे टेक्निक तरीके से किया जा सकता है, क्योंकि जो उनका जो मूलता रूप है। लेकिन अगर इसमें सच्चता है और इसका अगर उनका टेक्निकल पार्ट है तो निश्चित रूप से ये जो चुनाव आयोग ने भी संज्ञान लिया होगा जिनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को, और निश्चित रूप से इसकी कॉपी जाएगी और वो भी इनको बुलाएंगे और आगे जाने की प्रक्रिया तय होगी।
हम्म योगेश जी, दिग्विजय सिंह ये भी कह रहे हैं कि Technology की टीम नहीं है, खुद इलेक्शन कमीशन भी इसे स्वीकार कर रहा है, सारा का सारा प्राइवेट लोगों के हाथों में है। ये दिग्विजय सिंह ने आज कहा है।
नहीं, देखिए, दिग्विजय सिंह जी जो कह रहे हैं वो जरूरी नहीं कि वो सच है।
हम्म
दिग्विजय सिंह जी अगर सच बोल रहे हैं तो प्रमाण के साथ चुनाव आयोग जाए, मेरी गारंटी है कि चुनाव
हम्म वो तो कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने भी स्वीकार किया है ना इस बात को।
नहीं नहीं उन वो सब गलत कह रहे हैं। दिग्विजय सिंह जी गलत बयानबाजी।
अच्छा, congress सब गलत कह रही है, BJP सत्य कह रही है सब।
दिग्विजय सिंह जी congress, देखिए congress और दिग्विजय सिंह जी और राहुल गांधी के और गांधी परिवार के बयान अलग अलग हैं।
दिग्विजय हम्म हम्म
इनमें भी चालीस साठ का रेशो है। आज इनकी बातों से चालीस परसेंट लोग सहमत हैं congress के अंदर और साठ परसेंट congress के ही लोग सहमत नहीं होते।
हम्म हम्म
जैसे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के आमंत्रण को ठुकराया जब, तो congress के अंदर खाने से ये बात निकल के आई कि हमको जाना चाहिए और यकीनन जाना चाहिए था।
हम्म अच्छा। हम्म
बाद में राहुल गांधी ने दो दिन बाद बोला कि जो congress जाना चाहते हैं वो जाए, तो जाना चाहते हैं वो जा सकते।
ठीक है, योगेश गुप्ता जी, योगेश गुप्ता जी, योगेश गुप्ता जी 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 योगेश जी, दिग्विजय सिंह ये भी कह रहे हैं, योगेश जी, दिग्विजय सिंह ये भी कह रहे हैं चीप प्रोग्रामिंग होती है, दो हज़ार आठ के बाद से चीप प्रोग्रामिंग में गड़बड़ी की जा रही है।
पहले आपकी बात देखिए, दिग्विजय सिंह जी सिर्फ कह रहे हैं, मुंह जमानी खर्चा कर रहे हैं, प्रमाण नहीं ला पा रहे।
हम्म हम्म हम्म
आपके पास टेक्निकल, दिग्विजय सिंह जी खुद भी इंजीनियर हैं, मैं जानता हूं।
प्रमाण लाया ना उन्होंने, डेमो दिखाया उन्होंने।
कहा देखिए, ऐसे तो वीडियो गेम हजारों पड़े यूट्यूब पर, एक हजार से ज्यादा गेम मिल जाएंगे आपको इस प्रकार के, जो अपने हिसाब से आप लोगों को भ्रमित कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
ठोस प्रमाण लाइए, ई वी एम नहीं लेके आए दिग्विजय सिंह जी, उसके जैसा कुछ लेकर आए।
ठीक है, ठीक है योगेंद्र जी, ठोस प्रमाण नहीं है आप लोगों के पास, ठोस प्रमाण नहीं, कौन इस बात पर विश्वास करेगा?
अच्छा, एक एक प्रश्न मेरी तरफ से पूछिए, अगर ई वी एम की जगह बैलेट पेपर से वोटिंग होती है और यही रिजल्ट आते हैं, तो मेरा एक सौ एक परसेंट ये दावा है कि यही दिग्विजय सिंह जी बोलेंगे मतपेटियां बदल दी, बैलेट बॉक्स लूट लिए, भारतीय जनता पार्टी ने ये कर दिया वो कर दिया, अपने निकम्मेपन को नहीं।
जी। हम्म हम्म BJP BJP पर विश्वास क्यों नहीं जता रही है congress? आपने जो ये बात कही कि मतपेटी बदल दी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी हमेशा से देश की संवैधानिक संस्थाओं का मान सम्मान और उन लोकतांत्रिक प्रक्रिया विश्वास में आए हैं।
हम्म ठीक है, समय का अभाव है, योगेंद्र जी के पास चलेंगे। योगेंद्र जी, कोई ठोस सबूत, कोई ठोस प्रमाण नहीं है congress के पास, सिर्फ गंभीर आरोप लगाई जा रही है। ठोस प्रमाण है तो जाइए कोर्ट।
जितने जो भी आरोप ई वी एम के ऊपर लग रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि निर्वाचन आयोग ने एक बार खुला चैलेंज करा था।
हम्म
अब खुला चैलेंज करा था तो ई वी एम मशीन का जो बारकोड होता है, वो बारकोड जो है, जो कंपनी इसको बनाती है, चाहे हिंदुस्तान इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बनाती हो, चाहे कॉर्पोरेशन बनाती हो, वो जो बनाती है बारकोड उसके पास होता है।
हम्म हम्म हम्म
अब बारकोड जब जो हैकर है जो चैलेंज कर रहे हैं, वो किनका कहना है कि आप बारकोड आपके पास है, आप बारकोड हमको दीजिए, हम इसको हैक करके बताते हैं। तो निर्वाचन आयोग बारकोड देने को तैयार नहीं था।
हम्म
अगर बारकोड देता तो निश्चित रूप से वो बताते, लेकिन आज स्थिति अलग है। निर्वाचन आयोग केवल अपनी मशीन लेके बैठ जाता है और अगर वो कहता है कि आप इसको चेंज करिए, जब तक आपके पास बारकोड नहीं होगा, जब तक अब बारकोड की जो संदेशता है, बारकोड की जो गोपनीयता है और बारकोड जिसके पास उपलब्ध है उसकी विश्वसनीयता को लेकर अगर प्रश्न चिन्ह है तो सिस्टम को बदल देना चाहिए। मेरा तो ये मानना है कि अगर आपके अंदर कोई शक है तो निर्वाचन आयोग बुलाएगा तो निश्चित रूप से इससे संबंधित ई वी एम से संबंधित जितने प्रश्न चिन्ह है उनका जवाब आए।
ठीक है, ठीक है, एक छोटा सा कमेंट सुलेरी जी से। सुलेरी जी, एक लाइन छोटा सा कमेंट दे दीजिए।
देखिए, अगर ये ई वी एम की बात है तो आप पार्टी आई थी, आपको याद होगा, तो आप पार्टी ने इसका एक ई वी एम के बारे में एक सीरीज चलाई थी।
जी
आज जो मिनिस्टर है मिस्टर मिश्रा वहां पे, उस समय उन्होंने बाकायदा उसका प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, ई वी एम के बारे में काफी कुछ बताया था और उसके ऊपर चैलेंज भी किया था उसके ऊपर कि ये वोट इस तरह से जा रहा है।
जी हम्म हम्म हम्म
लेकिन उसके बाद वो भी उसके बाद उन्होंने फिर बाकी आगे आप पार्टी ने नहीं चलाया। तो अगर इस तरह से कुछ भी है, मैं, मेरा ये मानना है। दूसरी बात, जो प्राइवेट सेक्टर की वाली बात करी अभी congress दिग्विजय सिंह जी ने कि प्राइवेट लोग चला रहे हैं, तो ये तो देखिए प्राइवेट तो आज के सरकार की बॉडी में इतना राजस्व नहीं है कि वो गवर्नमेंट सेक्टर के, वो तो टेंडरबाजी होती है, हर चीज में भी होता है, तो वो तो फैक्टर रहेगा ही। लेकिन ये जो ईवीएम का है, अगर ये इसमें है तो इसको रेस करना चाहिए congress को, और निश्चित रूप से चुनाव आयोग इसको संज्ञान लेगा। और ऐसा नहीं है कि संवैधानिक संस्थाएं बिल्कुल सरकार की उससे चलती हैं।
ठीक है ठीक है, समय का अभाव है इसलिए डिबेट को यहीं पर रोकना पड़ेगा। आप तीनों का बहुत ही चर्चा में शामिल होने के लिए शुक्रिया। योगेंद्र जी आपका भी, योगेश जी आपका भी और भूपेंद्र सोलेरी जी आपका भी। तो ईवीएम पर एक बार फिर से सवाल और बवाल हो रहा है और ये पहला मामला नहीं है जब ईवीएम पर congress ने सवाल उठाया है, लेकिन इसी मामले को लेकर जो BJP है गड़बड़ी की आशंका को नकार रही है। तो फिलहाल के लिए बिग डिबेट में इतना ही। आप देखते रहिए swarajexpress. नमस्कार।